हेलो गाइज, I am Raket Chitri और आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि कैसे हम अपना बोडी ओडर सही करें और मैं इस प्रॉब्लेम से बच्पन से जूचता आया हूँ, मेरा बोडी ओडर बिलकुल अच्छा नहीं था लेकिन अब जाके मुझे पता चला है और मैंने इसको इंप्रॉब कर लिया हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे बकाइदा एक क्लास लगाना पड़ा, मेरे मेंटोर, मेरे गुरू से मैंने समझा इस बारे में उन्होंने मुझे बोला है, और मैंने किया हूँ इस चीज को, कि गरम पानी में लेमन और हनी मिला के पिया करें, मैंने ऐसा किया हूँ और मुझे 100% रिजल्ट मिला है, तो अब जब मेरा बोड़ी और अच्छा है, तो मुझे जौरत नहीं है, कि मैं अच्छे ज्यादा पर्फिम लाके निकलू, मैं बिल्कुल मीनिमम पर्फिम लाके निक वो एक किलो मीटर आगे से आरे तो पता चल जाता है, सरदर्द होता है उनके सामने खड़ा रेने में, तो आप किसी और का कौपी मत किजिए, समझे बात को, भगवान ने हमको नेचुरली बोड़ी ओडर दिया हुआ है, ना, भले किसी का अच्छा हो, किसी का खराब हो, ल नूटरल पर ला सकते हैं, तो क्यों हम बाहर से पर्फ्यूम खरीद के उसको ढखे, नेचुरली भी मेरे को, मैंने अपने लाइफ से सीखा हूँ, कि मेरे जो बड़े भाई है, उनका बोड़ी ओडर बहुत अच्छा है, नेचुरली, और मुझे बहुत अच्छा लगता है उनके पास जाना है, और जो मेरे एक लड़की थी, जो दीदी टाइप है, उनका भी बहुत बड़ी आथा, मैं बच्पन में उनके पास ही इसलिए जाता था, क्योंकि उनके बहुत अच्छा खुस्बू आता था, नेचुरली, वो कुछ लगाती नहीं थी, तो हमें इसको नहीं चाहिए, उनका जो नेचुरल ओडर है, उसको बहार लाना है, हाँ अगर आप बहुत भाग दोड करने वाले हो तो थोड़ा उपर से पर्फिम छिड़क सकते हो, लेकिन आप इस तरह से नहीं छिड़क सकते कि अगल बगल वाले को सरदर्थ हो जाए, ये मेरा जाती आए है, ये चेंज हो सकता है, लेकिन मैं इसी को मानता हूँ, और आप ये फोलो कीजिए, अगर आप लेमन हनी नहीं पी सकते, ज़स गरम पानी भी पी ले, तो भी काम हो जाएगा, ओके, होप यू इंजोई इट, और यू एप्लाइट, बाई